सिदा जी ने लिखा है कि और देवता चितना धराई हानुमत सेय सर्वसुख कराई यदि आप लोग इन चौपाईयों का आर्थ ठीक से समझ लेते तो आप लोगों के जीवन में इतना भटकाव ना होता जितना की है आप लोग न किसी किसी देवता के पीछे पड़े हैं कुछ लोग सनी के पीछे पड़े हैं कुछ लोग भैरव के पीछे पड़े हैं ये इतने सारे देवताओं की पूजा करने की जरूरत नहीं है आजकल तो आप लोग ने बहुत सारे नई नई भगवान भी लाउंच कर दिये हैं जिसके मन में जो आ रहा है वो अपना भगवान लाउंच किये जा रहा है नई भगवान मारकेट में बहुत हैं अब हम किस-किस का नाम लें लेकिन आप बस ये समझो कि जिनका ध्यान शिवजी करते हैं वो भगवान स्रीमन नाराण ही भगवान है वो कृष्ण ही भगवान है वो राम ही भगवान है भगवान सब नहीं हो सकते बताओ क्या सब प्रधान मंद्री हो सकते हैं बोलो हो जाएंगे फिर आप लोग ना किसी को भी उठाया यह भगवान आपके मंदिर में ही ना जाने कितने फरजी भगवान बैठे है हाया ना हिंदूओं की स्थिती यही है इसलिए परेशान है हर रोज नई भगवान लेके आ जाता है एक में उसकी आस्था ही नहीं वो तो हम जैसे मूर्ख है जो एक की पीछे भागते है हमें सत्रा की जरूरत ही नहीं है हमें कोई करोणों दे और कहें कि भगवान कृष्ण को छोड़ दो भगवान राम श्री जगनात जी को छोड़ दो श्री मन नारण को छोड़ दो और इन्हें भगवान मालो तो भईया तुम सारी दुनिया की संपत्ती ले आओ तो भईया ले आओ और ले जाओ पर हम तो अपने एक भगवान को ही जो हमारे भगवान एक नारायन वही राम, वही कृष्ण, वही नर्शिंग, वही वामन, वही जगनाजी वही विठ्छल नाज जी वही द्वारी काधीश वही है वह एक ही इतने रूपों में है तो हम अब देखो आप बताओ जगन नाज जी कौन है भगवान कृष्ण है द्वारी काधीश जी कौन है कृष्ण विठ्छल नाज जी कौन है कृष्ण अब हम इनको छोड़ करके और किसे भगवान माने आप बताओ बिहारी जी कौन है? भगवान है गौरी गुपाल भगवान कौन? लक्ष्मी नारण कौन? भगवान लेकिन इनके नाम बहुत है, रूप बहुत है अब आप लोग ना? और मन माने भगवान अच्छा बताओ कितने भगवान होते हैं मैया कितने भगवान होते हैं यह दादा जी बताएंगे के तु भगवान एक एक तो फिर बाजार में संसार में बहुत सारे भगवान है या नहीं तो बागी कौन है तो बागी भरजी भगवान जैसे पॉंड्रक भरजी था पॉंड्रक कौन था जोर से पंड्रक कौन था भरजी भगवान